मैं तुम्हें अपने उसूलों की कसम देता हूँ, मैं तुम्हें अपने उसूलों की कसम देता हूँ, मुझको मजहब के तराजू में न तौला जाए। मैंने इंसान ही रहने की कसम खाई है, मुझको हिंदू या मुसलमान न समझा जाए। जनसंवाद यात्रा की शुरुआत पूरे प्रदेश में, पूरे महाराष्ट्र में जनता के बीच में जा करके, जन के बीच में जा करके संवाद की ये जो परंपरा है, दरअसल ये भारत जोड़ो यात्रा का ही एक अगला स्वरूप है। आज की शाम मैं नासिक में खड़ा हूँ और आज की शाम से पूरे एक साल पहले बाला साहब थोराट जी गवाह हैं, वजाहत मिर्जा जी गवाह हैं कि हम लोग आज की शाम, आज से एक साल पहले यानी कि 6 सितंबर को इस वक्त कन्याकुमारी में खड़े थे और हमारी आँखें गवाह हैं उस ऐतिहासिक यात्रा की कि जब कन्याकुमारी से पूरी कांग्रेस तैयार थी राहुल गांधी के कदम से कदम मिला करके साढ़े तीन हजार किलोमीटर से ज्यादा की पैदल यात्रा के लिए। बहुत मुश्किल फैसला था। मैं खुद कई बार सोच रहा था कि साढ़े तीन हजार किलोमीटर पैदल कैसे चलेंगे हम सब, राहुल गांधी जी कैसे चलेंगे। और रात के उन लम्हों में कन्याकुमारी में समंदर के किनारे खड़ा होकर के मैं ये सोच रहा था कि जो हर जालिम से टकराएगी वो आंधी बनाऊँगा, नए अंग्रेज आए हैं नया गांधी बनाऊँगा। और वो दिन आज का दिन, नासिक वालों आपको याद है, उन दिनों जब प्रधानमंत्री जी भाषण देते थे तो कहते थे कांग्रेस मुक्त भारत, यह उनका नारा हुआ करता था। लेकिन आज हालत यह हो गई है कि जब कांग्रेस के सांसद पार्लियामेंट में खड़े होकर के उनसे सवाल पूछना शुरू करते हैं कि आइए और अडानी पर जवाब दीजिए, आइए और मणिपुर पर जवाब दीजिए, तो पार्लियामेंट से भागते हैं, कतराते हैं। अभी परसों ही भाजपा के तमाम लोगों ने सोशल मीडिया पे एक प्रोपेगेंडा फैलाया, आरटीआई लगा करके कि प्रधानमंत्री जी ने एक भी छुट्टी नहीं ली है। नौ सालों में प्रधानमंत्री जी ने एक भी छुट्टी नहीं ली। मुझसे मीडिया के एक साथी ने पूछा कि भाई आप क्या कहते हैं इस पर, तो मैंने कहा भाजपा वालों से पूछा जाना चाहिए कि छुट्टी की परिभाषा क्या है। अगर पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है और तेईस दिन के सेशन में प्रधानमंत्री जी दो दिन आते हैं तो बाकी इक्कीस दिन छुट्टी ही तो हुई।
मणिपुर में हमारी बहनों को, मणिपुर की बेटियों को बिना कपड़ों के हुजूम ने, भीड़ ने परेड करवाई, बलात्कार किए और मणिपुर पर एक शब्द बोलने से कतराने वाले प्रधानमंत्री जी ने मणिपुर पर बोलने से परमानेंट छुट्टी ले रखी है। ये छुट्टी ही तो हुई। प्रधानमंत्री जी चलते हुए संसद सत्र के बीच में जाकर के कर्नाटक में चुनाव प्रचार करें या किसी दूसरे राज्य में, मध्य प्रदेश में चुनाव प्रचार करें तो ये छुट्टी ही तो हुई। आखिर छुट्टी की परिभाषा क्या है? महाराष्ट्र वालों, मेरा सौभाग्य है कि कांग्रेस पार्टी ने जब मुझे देश की सबसे बड़ी पंचायत में भेजने का निर्णय लिया तो मुझे किसी और राज्य से भेजती तो शायद मैं इतना खुद को गौरवशाली महसूस ना करता जितना महाराष्ट्र से भेजने पर खुद को गर्व और फख्र महसूस करता हूं कि एक ऐसे राज्य की नुमाइंदगी, एक ऐसे राज्य का नेतृत्व राज्यसभा में करने का मुझे अवसर दिया मेरी पार्टी ने, कांग्रेस ने, कि मैं वहां खड़ा होकर के जब मुझे पुकारा जाता है, मेरा नाम पुकारा जाता है कि महाराष्ट्र से राज्यसभा के सांसद, तो मुझे उस वक्त एक अजीब सा गर्व महसूस होता है। ये एक ऐसा कर्ज है और मैं आज इस मंच पर खड़ा होकर के धन्यवाद अदा करना चाहता हूं बाला साहब थोराट जी का कि आपने उस चुनाव में एक गार्जियन की तरह जिस तरह से मेरा पूरा चुनाव, मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि वो चुनाव मैं लड़ रहा हूं, आप लड़े उस चुनाव को, महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने लड़ा उस चुनाव को, तो आपका विशेष आभार व्यक्त करता हूं। चरागों के सफर में दबदबा हो आंधियों का, तो फिर अंजाम जुल्मत के सिवा कुछ भी नहीं होगा। ये दुनिया नफरतों के आखिरी स्टेज पर है, इलाज इसका मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं होगा। ये जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, जिन्होंने पिछले नौ साल से इस जीना दूभर कर रखा है, वो आज एक नया शिगुफा लेकर के आए हैं। वो कहते हैं कि अब हम इंडिया नाम बदलेंगे। मुझे कभी-कभी हैरत होती है कि ये सरकार करना क्या चाहती है। पहले इन्होंने चार सौ रुपए का जो गैस का सिलेंडर यूपीए के शासनकाल में मिलता था उसे बारह सौ का किया। फिर दस दिन पहले बोला दो सौ रुपए सब्सिडी देंगे। अब पहले आपकी जेब से आठ सौ रुपए लूट लें और उसके बाद आपको दो सौ देकर के कहें कि बहुत खुश रहो। वो पेट्रोल डीजल जो अट्ठावन रुपए का साठ रुपए लीटर मिलता था उसे सौ रुपए के पास पहुंचा दिया। ये सरकार वो सरकार है कि जो अपने आइडियोलॉजी की, अपनी पसंद की फ़िल्मों पर टैक्स माफ़ करती है और कफन पर जीएसटी लगाती है, ये सरकार वो सरकार है। ये सरकार झूठों की सरकार है। वो चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे दिल्ली हो। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कार्यक्रम में खड़े होकर बिहार में बोल रहे थे, मैंने तो यहाँ एम्स बनवा दिया। और जब लोगों ने जाके ढूंढना शुरू किया तो कुछ था ही नहीं। इसी तरह से आपके सूबे की भी स्थिति है। महाविकास अघाड़ी की सरकार इतना शानदार चल रही थी कोविड में। एक एक नेता ने, चाहे वो कांग्रेस का नेता हो, चाहे वो शिवसेना का हो, चाहे एनसीपी का हो, सबने जान झोंक करके पूरे महाराष्ट्र की जनता की सेवा की। और जब उस कोविड से उबरने की कोशिश कर रही थी ये सरकार तो भाजपा जो है लोकतंत्र को लूटने की कोशिश कर रही थी। और सरकार को तोड़ करके, सरकार को लूट करके, लोकतंत्र को लूट करके अपनी सरकार बना ली। लेकिन मैं महाराष्ट्र को सलाम करूँगा, अभी जितने सर्वे आ रहे हैं, जितने भी इंटरनल सर्वे हो, बाहर के सर्वे हो, मीडिया के सर्वे हो, ये बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में जब लोकसभा का चुनाव होगा तो भाजपा का सूपड़ा साफ़ हो जाएगा महाराष्ट्र से। इसीलिए परेशान है। अभी इंडिया अलायंस की बैठक हुई तो वह इतनी सफल रही कि जब इधर बैठक चल रही थी तो उधर संसद का विशेष सत्र बुला लिया गया पाँच दिन का। इतना डर है अलायंस से, इतना खौफ है। और अब कहते हैं हम इंडिया हटा देंगे। भारत रत्न बाबा साहब अंबेडकर जी की अगुवाई में संविधान सभा ने कहा था कि इंडिया दैट इज़ भारत. जो इंडिया है वही भारत है, जो भारत है वही इंडिया है। मैं तो जब मज़ाक के मूड में आता हूँ तो कहता हूँ कि जो मोदी है वही अडानी है, जो अडानी है वही मोदी है। इसी तरह से जो भारत है वही इंडिया है, जो इंडिया है वही भारत है। कहाँ कहाँ से बदलोगे आप? कहाँ कहाँ से हटाओगे आप? क्या आप पासपोर्ट से हटा दोगे रिपब्लिक ऑफ़ इंडिया? क्या आप ये जो नई नई नोटें हैं, अभी जो नई चलाई है इन्होंने, उस पर लिखा हुआ है ना रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया तो क्या फिर देश दूसरी नोटबंदी के लिए तैयार रहे? मैं तो सरकार से सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर आपको इंडिया शब्द से इतनी नफरत हो गई है अलायंस की वजह से तो क्या आप दूसरी नोटबंदी करने जा रहे हैं? क्योंकि आपको नोट से इंडिया शब्द हटाना है। मेरा सवाल है ये, आधार कार्ड पर भी तो लिखा हुआ है, एम्स में भी तो इंडिया है, इसरो में भी इंडिया है, आईआईटी में भी इंडिया है, आईआईएम में भी इंडिया है, कहाँ कहाँ से हटाओगे इंडिया?
इंडिया भारत है, भारत इंडिया है। क्यों अलग करना चाहते हो? क्यों बंटवारे की राजनीति करना चाहते हो? कोई खुशबू न कोई फूल न कोई रौनक, उस पे कांटों की जहालत नहीं देखी जाती। हमने खोली थी इसी बाग में अपनी आंखें, हमसे इस बाग की हालत नहीं देखी जाती। यहां मेरी माएं बहनें बैठी हैं, सबसे ज्यादा तो इस सरकार की मार आपने झेली है। आप जब सुबह चाय बनाने के लिए गैस सिलेंडर का स्विच ऑन करती हैं तो मुझे पता है कि उस वक्त आपको लगता है कि बचा बचा के जलाओ, वरना अगला सिलेंडर खरीदने के पैसे जुटे या ना जुटे। आप जब घर में सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में तेल डालती हैं तो उसके साथ आंसू भी गिरते हैं, क्योंकि सत्तर रुपए का जो तेल था वो दो सौ रुपए का कर दिया। आटा, चावल, दूध, दही, पनीर, छाछ, लस्सी, क्या नहीं महंगा कर दिया इस सरकार ने। लुटेरों की सरकार है ये। वो प्रधानमंत्री जो कहते थे राहुल गांधी को कि राहुल गांधी तो शहजादे हैं, मैं तो प्रधानमंत्री जी से कहना चाहता हूं कि जिसे आप शहजादा कहते थे, राजकुमार कहते थे, उसी शहजादे ने कन्याकुमारी से कश्मीर तक साढ़े तीन हजार किलोमीटर सड़कों की धूल फांक करके हिंदुस्तान की जनता से मिलके उनके दर्द को समझा और उनको सीने से लगाया। आपने क्या किया? आपने दस लाख रुपए का सूट पहना और आठ हजार करोड़ के हवाई जहाज में बैठ करके दुनिया के चक्कर लगाए, अलग-अलग देशों में जा करके अपने नाम के नारे लगवाए। आपने ये किया प्रधानमंत्री जी। ये देश जिस दौर से गुजर रहा है, महाराष्ट्र वालों, आपने हमेशा से देश को, समाज को एक दिशा दिखाई है, एक राह दिखाई है। बहुत ऐतिहासिक जगह पे खड़ा हूं मैं। नासिक सांस्कृतिक नगरी है, धार्मिक नगरी है, लेकिन आज यहां हालत क्या है? कीमत तो बहुत बढ़ गई शहरों में धान की, लेकिन विदा न हो सकी बेटी किसान की। मौका मिला तो लोगों ने कुर्सी के वास्ते तस्वीर ही बिगाड़ दी हिंदुस्तान की। प्याज का किसान आज खून के आंसू रो रहा है नासिक में, उसे अपनी फसल सड़क के किनारे फेंकनी पड़ रही है और यह सरकार कहती है कि हमने किसानों के लिए बहुत कुछ कर दिया। हमने देखा है प्रधानमंत्री जी, मैं दिल्ली रहता हूं, कि दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे हुए किसान आपसे चरोरी मिन्नत कर रहे थे और ये कह रहे थे कि कृषि कानून वापस ले लीजिए, लेकिन आपका अहंकार ये बोल रहा था कि नहीं, हम नहीं वापस लेंगे। सात सौ किसान जब मर गए तब आपका जमीर जागा और उसके बाद आपने एक दिन उन किसानों से संवाद करके वह कृषि कानून वापस लिया। सात सौ किसानों की मौत के बाद तुझको कितनों का लहू चाहिए अर्जे वतन, कितनी आहों से कलेजा तेरा ठंडा होगा।
ये जो भाजपा के नेता हैं, जो सरकार में बैठे हों, चाहे यहाँ चाहे दिल्ली में, इन्हें सिर्फ झूठ बोलना आता है और कुछ नहीं। वो एक भाजपा के नेता एक गांव में पहुंचे, लोगों को इकट्ठा किया, बोले बताओ तुम्हारी क्या समस्या है, हम दूर करेंगे। तो गांव के सीधे साधे लोग, उन्होंने कहा हमारी दो समस्या है। तो नेताजी ने, भाजपा के नेताजी ने कहा बताओ क्या समस्या है। बोले हमारी पहली समस्या यह है कि यहां पे कोई भी अस्पताल नहीं है, डॉक्टर नहीं है। नेताजी ने तुरंत अपना मोबाइल निकाला, पता नहीं कहां नंबर डायल किया और उसके बाद इधर उधर कुछ बात करके बोले लो मैंने तुम्हारी पहली समस्या हल कर दी, अब दूसरी बताओ। तो गांव वालों ने कहा कि नेताजी दूसरी समस्या यह है कि इस गांव में मोबाइल का कोई नेटवर्क ही नहीं है। इस तरह से ये सरकार चल रही है, इस तरह से काम कर रही है ये सरकार। इनके पास सिर्फ आधार क्या है? हिंदू को मुसलमान से लड़ा दो, सिख को ईसाई से लड़ा दो, दलितों को लड़ा दो। और अगर कोई शांति से आपसे अपना अधिकार मांगना चाहे तो चाहे वो जंतर मंतर पर बैठी हुई पहलवान बेटियां हो या वो किसान हो या फिर जालना में बैठे हुए वो मराठा आरक्षण की मांग करने वाले लोग हों, इनके पास सबका इलाज क्या है? लाठी, आंसू गैस। मैं तो इनसे पूछना चाहता हूं, महाराष्ट्र में खड़ा हूं, महाराष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता हूं, इसलिए पूछना चाहता हूं कि अगर कोई आपसे शांतिपूर्ण तरीके से कुछ मांग रहा है तो दीजिए या ना दीजिए, लेकिन लाठी चलाने का अधिकार आपको किसने दिया है? लाठी का जवाब तो आपको देना पड़ेगा, जवाबदेही तो आपको लेनी पड़ेगी। ये सरकार, मैंने कहा ना, झूठों की सरकार है। हमने देखा है, हमारे नेता ने, राहुल गांधी जी ने मणिपुर जा करके देखा है, वहां के लोगों की पीड़ा को, दर्द को महसूस किया है वहां जा करके। लेकिन प्रधानमंत्री जी के पास दो मिनट नहीं थे, सिर्फ 36 सेकंड बोले थे एक दिन वो, जिस दिन संसद का सत्र शुरू हुआ था। और हम चीखते रहे, हमारा हर सांसद चीखता रहा, राज्यसभा में आदरणीय खड़गे जी के नेतृत्व में पूरा विपक्ष चिल्लाता रहा कि आइए और मणिपुर पर बात करिए। एक दिन भी संसद नहीं चलने दी इस सरकार ने। नासिक वालों, मैं आज आपसे बहुत दूर से दो तीन छोटी छोटी बातें कहने आया हूं, लेकिन सबसे पहले हनीफ बशीर साहब ने एक मांग रखी कि डॉक्टर जाकिर हुसैन हॉस्पिटल जो है उसमें सोनोग्राफी की मशीनें नहीं हैं और भी कुछ इक्विपमेंट्स हैं जो नहीं हैं।
मैं आपका हूँ, मेरे पास जो कुछ है वो आपका है, मेरे पास जो फंड है वो आपका है, जो बजट है वो आपका है। वजाहत मिर्जा जी ने पंद्रह लाख रुपए की मशीनें उपलब्ध करवाने का वादा किया है। मैं 25 लाख रुपए अपने बजट से आपको देता हूँ। जो भी मशीनें आपको वहाँ लगती हैं उनका प्रपोजल भेजिए। मैं 12 तारीख को वापस दिल्ली पहुंचूँगा। मैं कल यहाँ से बिहार चला जाऊँगा, फिर राजस्थान कार्यक्रम लगे हुए हैं, फिर लौट के दिल्ली पहुंचूँगा। मैं वहाँ से लेटर आपको भिजवा दूँगा। और साथ ही साथ मैं पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी में हेल्थ का मेंबर हूँ, तो आपने जो थोड़ी बहुत ताकत दी है उसमें मेरी कलम में एक ताकत यह भी है कि हेल्थ डिपार्टमेंट से जुड़े हुए किसी भी विषय पर मैं जवाब तलब कर सकता हूँ। आपकी दुआओं ने इतनी ताकत दी है। तो इस अस्पताल की जो और समस्याएँ हैं वो भी आप मुझे लिखित में दीजिए। मैं एज ए कमेटी के मेंबर जो है वो यहाँ के हेल्थ सेक्रेटरी को, चीफ सेक्रेटरी को और बाकी अधिकारियों को भी यहाँ पत्र लिखता हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि हम कुछ ना कुछ मदद जरूर कर पाएँगे। मैं दो तीन बातें आपसे कहने आया हूँ। इस सरकार के पास जवाब देने के लिए कुछ नहीं है, ये सिर्फ उलझाना जानते हैं। जब आप इनसे सवाल पूछोगे कि पेट्रोल डीजल सौ रुपए का क्यों हो गया, तो ये आपसे कहेंगे कि 1977 में जब ये हुआ था तो इसका जवाब क्या है। जब आप इनसे पूछोगे कि गैस सिलेंडर 1200 का कैसे हो गया, तो आपसे जानते हैं ये क्या कहेंगे। ये कहेंगे कि फलाने राजा ने जो किया था उसका बदला अब हम लेंगे। तो भाई महँगाई बढ़ा करके कौन सा बदला लोगे, लड़ा करके लोगों को कौन सा बदला लोगे? हम कांग्रेस के लोग हैं। आज आप हमसे कह रहे हो कि हम इंडिया हैं और आप भारत हैं। अरे हम कांग्रेस के लोग हैं, हमारी पार्टी का नाम है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसमें राष्ट्रीय भी है भारतीय भी है। हमारे नेता ने साढ़े तीन हजार किलोमीटर पैदल यात्रा की और उस यात्रा का नाम क्या रखा? भारत जोड़ो। हम वो लोग हैं, हमने इस देश के लिए कुर्बानियाँ दी है। दस साल से ज्यादा जेल में रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। इंदिरा गांधी जी के शरीर पे कितने गोलियों के छेद थे शायद गिना भी नहीं जा सकता। राजीव गांधी जी ने अपने जिस्म के टुकड़े टुकड़े करवा दिए इस देश के लिए। और आज आप उस पार्टी को कहते हो कि हम समाप्त कर देंगे। आप उस पार्टी के नेता राहुल गांधी से कहते हो कि तुम्हारी संसद सदस्यता ले ली गई है, अब घर खाली कर दो, नोटिस आ जाता है। मैं गवाह हूँ उन लम्हों का जब राहुल गांधी जी अपना घर छोड़ रहे थे। 19 साल जिस घर में रहे हो उसे छोड़ते हुए कितना दर्द होता है आप समझते हैं। मैं समझता हूँ क्योंकि परिंदे भी नहीं रहते पराए आशियानों में, हमारी उम्र गुजरी है किराए के मकानों में, हम समझते हैं उस दर्द को। 19 साल जिस घर में रहे उस घर को आपने महीने भर के अंदर छुड़वा लिया, लेकिन उस शख्स का नाम राहुल गांधी है। जब वो अलल ऐलान खड़ा होकर के माइक पे कहता है कि कांग्रेस के सिपाहियों डरो मत, एक नारा जब वो देता है तो वो नारा सिर्फ आपके लिए नहीं होता, आपके अंदर एक जज्बा आता है कि हम डरेंगे नहीं, और उधर पूरी सरकार हिल जाती है। मैं इस चीज को दिल्ली में बैठ करके देख रहा हूं। आज हमने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है तो आप नाम बदल दोगे, ठीक है, फिर आप नाम बदल दो, कुछ दिन बाद हम अपने गठबंधन का नाम बदल के अगर भारत रख लेंगे तब क्या करोगे, कहां भाग जाओगे? तो ये खेल खेलना बंद करिए प्रधानमंत्री जी, इस देश की जनता के लिए कुछ विकास करिए, क्योंकि इस जनता ने आपको प्रचंड बहुमत दिया है और बहुमत का सम्मान करना आपकी जिम्मेदारी बनती है। नासिक वालों, आपको वो नारा याद है कि मैं चौकीदार हूं, मुझे खजाने की चाबी सौंप दो, मैं देश नहीं लुटने दूंगा। आज स्थिति क्या है? मैं सांसद भी हूं, शायर भी हूं। मैं जब खड़ा हो रहा था तो मुझसे कुछ साथियों ने कहा कि वो एक नज्म भी सुना दीजिएगा, तो मैं चाहता हूं कि मैं सुना दूं, नहीं आप बाद में कहेंगे कि सिर्फ भाषण सुना के चले गए। कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। ये जो साथी बाईं तरफ खड़े हैं, इधर जो दाईं तरफ खड़े हैं, उधर जो पीछे खड़े हैं, थोड़ी देर के लिए आप जागेंगे और आपकी तालियों का शोर, आपका जो हौसला है, आपकी जो जिंदा दिली है वो पूरे महाराष्ट्र में जाएगी, तो जनसंवाद यात्रा को और ताकत मिलेगी। कि कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। डीजल और पेट्रोल की कीमत रही सैकड़ा मार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार।
पूरे देश में आज तक ऐसा कोई व्यक्ति नहीं मिला जिसने प्रधानमंत्री जी के साथ पढ़ाई की हो। अभी बाला साहब थोराट जी से पूछा जाए कि आपके क्लासमेट कौन थे तो दो चार निकल आएँगे। लेकिन मोदी जी ने पॉलिटिकल एंटायर साइंस में पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, आज तक एक भी बंदा नहीं मिला जिसने उनके साथ पढ़ाई की हो। अच्छा यह भी सच है कि आज तक एक भी बंदा नहीं मिला जिसने उनके हाथ की बेची हुई चाय पी हो। नहीं मिला कोई, लिटरली नहीं मिला। तब एक शायर जो है वो अपने लहजे में बात करने की कोशिश करता है कि कहाँ सोया है चौकीदार, कहाँ सोया है चौकीदार, चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है। इतने कमज़ोर तरीके से सुनेंगे तो काम नहीं चलेगा, पहुंचाइए उनके कानों तक कि चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है, इसी काम में हासिल उसे महारत बेच रहा है। कि रेल बिक गई, तेल बिक गया, बिका हवाई अड्डा। रेल बिक गई, तेल बिक गया, बिका हवाई अड्डा। सब कुछ बिकता देख के खुश हैं अपने जेपी नड्डा। के जनता महँगाई की मारी करती हाहाकार, कहाँ सोया है चौकीदार, कहाँ सोया है चौकीदार। चलती हुई रेलगाड़ी से पानी टपक रहा है। वंदे भारत का वीडियो तो देखा होगा आप सबने ना। चलती हुई रेलगाड़ी से पानी टपक रहा है, सड़कें धंस रही हैं, पुल टूट रहे हैं, सोना पीतल में बदल रहा है, प्याज का किसान खून के आँसू रो रहा है और सरकार को नाम बदलने की पड़ी है। नासिक वालों, बहुत ज़िम्मेदारी से एक बात कहता हूँ कि जो अपना चलाया हुआ 2000 का नोट नहीं चला सके वो देश क्या चलाएँगे? देश क्या चलाएँगे? वो नहीं चला सकते। वो नहीं जानते कि निर्माण का दर्द क्या होता है। वो नहीं जानते कि जब 1947 में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को यह देश मिला था तो किन परिस्थितियों में था। आज पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के कद को बुरा कहने वाली भाजपा, उनके कद को छोटा करने का प्रयास करने वाली भाजपा, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि किसी एक दिन एक मिनट के लिए भी अगर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जैसा विजन अपने अंदर ला पाओ तो मैं तुम्हें मानूं। इस देश में जो कुछ है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का बुनियाद रखा हुआ है। और आज कहते हो आपकी सारी गलती पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की है। 1947 में देश किन परिस्थितियों में मिला, लेकिन ये कांग्रेस ही थी जिसने इस देश को 1947 के भारत से 2000 के भारत में लाके खड़ा किया। आप नकार सकते हो राजीव गांधी का वो विजन, जब वो कंप्यूटर लेके आए, टेक्नोलॉजी लेकर के आए, तो पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी बैलगाड़ी में बैठ करके संसद गए थे विरोध करते हुए। और आज आप कांग्रेस को कोसते हो। आपने 9 साल में देश को रेलगाड़ी से बैलगाड़ी पर ला दिया। अगर आपको 70 साल मिले होते तो आप मानव को आदिमानव बना देते। मुझे गर्व है, मुझे खुशी है कि मैं कांग्रेस का हिस्सा हूं। मुझे खुशी है कि मैं राहुल गांधी का सिपाही हूं। इस सफर में कुछ लोग आएंगे, जाएंगे, छोड़ेंगे, लेकिन वही डटा रहेगा जिसके अंदर कांग्रेस की विचारधारा है। इसी महाराष्ट्र में बहुत सारे लोग टूटे, बहुत सारे लोग डरे, बहुत सारे लोग बिके, बहुत सारे लोग गए, लेकिन कांग्रेस का एक-एक कार्यकर्ता डटा हुआ है। चाहे जितनी गॉसिप कर लें, चाहे जितनी चर्चाएं कर लें, लेकिन कांग्रेस का एक-एक सिपाही डटा हुआ है। जो डरे वो गए, और जो गए मैं उनके लिए कहना चाहता हूं कि कांटे गुल के साथ नहीं चल सकते हैं, बुजदिल खुल के साथ नहीं चल सकते हैं। रस्ते में जो छोड़ गया उसे जाने दो, सब राहुल के साथ नहीं चल सकते हैं। ये लड़ाई बहुत बड़ी है, ये लड़ाई आपको असल मुद्दों पर लाने की है। हमने तो पार्लियामेंट में खड़े होकर के वो नारे भी सुने हैं जब पूरी भाजपा खड़ी होती थी और नारा लगाती थी कि राहुल गांधी माफी मांगो, ये नारा लगाया जाता था। हम वहां खड़े होकर के डट करके जवाब देते थे कि हमसे माफी मांगने के नारे लगाने वालों, माफी तो आप मांगो, 15 लाख के झूठे जुमले के लिए माफी मांगो, पेट्रोल डीजल 100 रुपए का करने के लिए माफी मांगो, गैस सिलेंडर 1200 का करने के लिए माफी मांगो, टमाटर, बाप रे। आज मैं होटल में बैठ के खाना खा रहा था, आकाश शाजर जी ने अपने घर से खाना बजवा के भेजा था, तो जो सैलेड था, सलाद था, उसमें टमाटर की मात्रा बहुत ज्यादा थी, तो मैं चौंक गया। और मैंने स्वप्निल खाना खिला रहे थे, मैंने स्वप्निल से पूछा कि भाई क्या यहां बहुत सस्ता हो गया है क्या, वरना हम तो 250 रुपए किलो खा करके आ रहे हैं। स्थिति यह हो गई कि हमारी आंखों ने दिल्ली में वो मंजर भी देखा कि एमसीडी की एक गाड़ी आती थी, उसमें टमाटर रखा रहता था, वो मेटाडोर जो 407 चलती है, और शहर के संभ्रांत लोग लाइन में खड़े होकर के सब्सिडी वाला टमाटर खरीदते थे। यह स्थिति हो गई है।
ऐसे में इस सरकार को माफी तो मांगनी पड़ेगी। और अब ज्यादा दिन दूर नहीं है, 2024 बहुत पास है, तैयार रहिए। मेरी आवाज उन तक भी पहुंच रही है जो कांग्रेस के साथी हैं, सिपाही हैं। मेरी आवाज उन तक भी पहुंच रही है जो महाविकास अघाड़ी के समर्थक हैं, लेकिन मेरी आवाज शायद उन तक भी पहुंच रही हो जो भूले भटके भाजपा को वोट दे देते हो। मैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि इस सरकार ने, प्रधानमंत्री जी ने दो करोड़ नौकरियां हर साल देने का वादा किया था। नौ साल में 18 करोड़ नौकरियां अब तक दे दी होंगी उन्होंने शायद, लेकिन इस भीड़ में बैठा हुआ कोई भी व्यक्ति बताए क्या उसे सरकारी नौकरी मिली? नहीं मिली। मैं देश के जिस भी कोने में जाकर के पूछता हूं, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिलता जिसे सरकारी नौकरी मिली हो। ऊपर से हमारे देश की सेना, जिस पर हम सब गर्व करते हैं, जो हमारे देश की सरहदों की रक्षा करती है, उसमें भी अग्निवीर ला करके घुसेड़ दिया। चार साल की कर दी कि आप आओ सेना में नौकरी ज्वाइन करो और चार साल बाद रिटायर हो जाओ। यह स्थिति करके छोड़ दिया है। और अभी नया नियम लेके आए हैं, नया सर्कुलर जारी हुआ है। सोचने वाली बात है कि सेना का जवान जब छुट्टी पे अपने घर जाएगा तो वो सरकार की स्कीमों का प्रचार करेगा। यह नया जियो आया है। सेना का जवान जब छुट्टी पे अपने घर जाए तो वहां जाकर के केंद्र सरकार की योजनाओं का घूम घूम के प्रचार करे। यह नया सर्कुलर है। आप अंदाजा लगाइए, सोचिए कि वो सेना जिन पर हम गर्व करते हैं, जब किसी एक शहीद सैनिक का घर लौट करके शव उसका घर आता है तो पूरा इलाका, पूरा देश रोता है। आज आप उससे यह काम कराना चाहते हैं, यह स्थिति करके रख दी गई है। इसलिए नासिक वालों, मैं आपसे निवेदन करने आया हूं, मैं आपसे गुजारिश करने आया हूं, एक जनप्रतिनिधि होने के साथ साथ एक साहित्यकार होने के नाते भी, एक शायर होने के नाते भी, आज स्थिति यह है कि आप सरकार के खिलाफ कुछ बोल दीजिए, अगले कुछ घंटे बाद आपके दरवाजे पर पुलिस खड़ी होगी। कहा गया है, सुना गया है, कोई न बोले, जबां दराजों को मशवरा है, कोई न बोले। अजीब लुकनत पसंद हाकिम से वास्ता है, जो चाहता है, जो सोचता है, कोई न बोले। यहां अल्पसंख्यक समाज के तमाम लोग बैठे हैं। मैं आपसे भी कहना चाहता हूं, मैं अल्पसंख्यक विभाग का राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते आपके बीच में भी ऐसे लोग छोड़े गए हैं जो आपके बीच में दुष्प्रचार करते हैं और ये आपसे सवाल खड़ा करेंगे सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे कि कांग्रेस ने तो आपको दिया क्या है। ये सवाल आपसे पूछा जाता है और पूछता है आपके समाज का ही कोई नेता, कोई व्यक्ति।
मेरे भाई, कांग्रेस वो पार्टी है जो न धर्म की राजनीति करती है, न जो जात की राजनीति करती है, जो न मजहब की राजनीति करती है। वो कांग्रेस ही है जिसने डॉक्टर जाकिर हुसैन को इस देश का राष्ट्रपति बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने फखरुद्दीन अली अहमद साहब को इस देश का राष्ट्रपति बनाया। वो कांग्रेस ही है, वो कांग्रेस ही है जिसने सैयदा अनवरा तैमूर को असम का मुख्यमंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने बरकतुल्लाह साहब को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने अब्दुल गफूर साहब को बिहार का मुख्यमंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने अब्दुल रहमान अंतुले को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है अल्पसंख्यक समाज के लोगों जिसने ए के एंटोनी साहब को इस देश का रक्षा मंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने प्रदीप जैन आदित्य को इस देश का केंद्रीय मंत्री बनाया। वो कांग्रेस ही है जिसने एक दिन खामोश से रहने वाले सरदार डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब को इस देश का प्रधानमंत्री बनाया। तो जो आपके बीच में लोग आकर के आपसे कहें कि आपको कांग्रेस ने दिया क्या है, पलट के उनको जवाब भी दिया करिए कि कांग्रेस धर्म, जात और मजहब की राजनीति नहीं करती। जो व्यक्ति प्रतिभाशाली होगा और कांग्रेस की विचारधारा के प्रति समर्पित होगा, पार्टी उसे एक दिन उचित सम्मान भी देगी, उचित पद भी देगी। हम हैं कांग्रेस। मैं जब राजनीति में आया, मैं उत्तर प्रदेश से हूं, बाला साहब जी, मेरे यहां क्षेत्रीय पार्टियां बहुत सारी हैं। तो जब मैं राजनीति में आया तो मुझसे यह सवाल किया गया कि इमरान साहब आपके लिए तो ऑप्शन थे वहां पर, लेकिन आपने कांग्रेस को क्यों चुना? तब मैंने लोगों से कहा कि मुझे देश के साथ खड़ा होना है, इसलिए मैं कांग्रेस के साथ खड़ा हूं। कांग्रेस इस देश के बारे में सोचती है और आज जो हमें डराने की कोशिशों में लगे हुए हैं, हमें उनसे यह कहना है। आखिर में एक छोटी सी नज्म सुना करके आपसे विदा लूंगा, क्योंकि समय होने वाला है और मुंबई पहुंच के फ्लाइट पकड़नी है, फिर भारत जोड़ो यात्रा के कार्यक्रम लगे हुए हैं। लेकिन मैं बाला साहब थोराट जी से वादा करता हूं, आपका अधिकार भी है और मैं सांसद यहां से ना भी होता तब भी आप लोगों का अधिकार था। आप जहां भी कहेंगे, जिस भी जिले में कहेंगे, पूरे अधिकार के साथ मुझे आदेशित करिए। मैं पूरे प्रदेश में जनसंवाद यात्रा के अलावा भी जो कार्यक्रम है उसमें शामिल होने के लिए तैयार हूं। मैं बीच में बीमार था, मुझे डेंगू हो गया था, मैं 10 दिन हॉस्पिटल में रहा, इसीलिए इंडिया अलायंस वाली मीटिंग में भी नहीं आ सका। लेकिन जैसे ही तबीयत थोड़ी सी ठीक हुई, मैंने देश के किसी और हिस्से के कार्यक्रम में ना जा करके, जब आकाश छाजेड़ जी ने मुझसे कहा कि हम एक कार्यक्रम कर रहे हैं जनसंवाद यात्रा का, उसमें आपको आना है, तो सबसे पहले मैं अपनी बीमारी से उबरने के बाद कहीं आया तो वो नासिक में आया हूं, क्योंकि मुझे पता है यहां से दुआ मिलती है तो इंसान और स्वस्थ हो जाता है और मजबूत हो जाता है। वो भाजपा जो हमें डराना चाहती है, वो सरकार जो हमें डराना चाहती है, हम उससे इतना ही कहना चाहते हैं, के मत समझना डराने से डर जाएँगे। उससे पहले चार पंक्तियाँ याद आ गई। अच्छे दिन का वो जुमला सुना था आप सबने ना? इन दिनों प्रधानमंत्री जी जब कहीं बोलते हैं कि हमने देश को अच्छे दिन दिए तो हमारा मन करता है कि हम उनसे कह दें कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो। और ये सरकार जो डराना चाहती है, हम उससे कहना चाहते हैं कि मत समझना डराने से डर जाएँगे। हम कांग्रेस के लोग हैं, हम डरने वाले लोग नहीं हैं। ये जमीन तब भी निगल लेने पर आमादा थी। 1947 का भारत और आज का भारत, ये जमीन तब भी निगल लेने पर आमादा थी। पाँव जब टूटती शाखों से उतारे हमने, इन मकानों को खबर है न मकीनों को खबर, उन दिनों की जो खलाओं में गुजारे हमने। आंधियाँ तोड़ लिया करती थी शम्मों की लवें, जड़ दिए इसलिए बिजली के सितारे हमने। आज की रात बहुत गर्म हवा चलती है, आज की रात ना फुटपाथ पे नींद आएगी। सब उठें, मैं भी उठूं, तुम भी उठो, तुम भी उठो, कोई खिड़की इसी दीवार में खुल जाएगी। मेरे भाई, डरने से काम नहीं चलेगा। ये सरकार जितना डराती है, हमने सामने बैठ के देखा है, उससे ज्यादा खुद डरती है। प्रधानमंत्री जी संसद आने की हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं। मैं पूरी ज़िम्मेदारी से यह बात कह रहा हूँ, क्योंकि सामने कांग्रेस के और विपक्ष के सांसद खड़े होकर के सवाल पूछने के लिए तैयार रहते हैं, इसलिए प्रधानमंत्री जी संसद आने की हिम्मत नहीं जुटा पाते। तो डराने वाला खुद ज़्यादा डरा होता है, इसलिए हर डराने वाले से यह कहिए कि मत समझना डराने से डर जाएँगे। ये महाराष्ट्र है, मत समझना डराने से डर जाएँगे, अब के सारी हदों से गुजर जाएँगे। मत समझना डराने से डर जाएँगे, अब के सारी हदों से गुजर जाएँगे। मौत के नाम का खौफ देता है क्यों, तैयार रहिएगा अगले मिसरे पे कि मौत के नाम का खौफ देता है क्यों, मौत जिस रोज आएगी मर जाएंगे, मत समझना डराने से डर जाएंगे। और ये सामने तीन रंग लगे हुए हैं, इधर भी इधर भी, यही तो है हिंदुस्तान, यही तो है भारत, यही तो है इंडिया। तब इमरान बोलता है कि हमने जमजम दिया, आबे गंगा दिया, हमने जमजम दिया, आबे गंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया। और ये जो रंग है, ये जो झंडा है, इसमें जो तीन रंग हैं, वो तीन रंग आपके अपने हैं। उन तीन रंगों की मोहब्बतों की कसम देता हूं। और जो चौथी पंक्ति है उस पे आपकी तालियों का शोर न सिर्फ मुंबई जाए बल्कि दिल्ली तक भी जाए। इमरान बोलता है, मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं, दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं लिखती। मैं बोलने की हिम्मत करता हूं, अलल ऐलान ये कहता हूं कि हमने जमजम दिया, आबे गंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया, तुमने एक रंग के ख्वाब देखे मगर, तुमने एक रंग के ख्वाब देखे मगर, हमने हिंदुस्तान को तिरंगा दिया। ये तिरंगा, ये तिरंगा बदन पर लपेटे हुए, ये तिरंगा बदन पर लपेटे हुए, एक दिन इस जमीन में उतर जाएंगे, मत समझना डराने से डर जाएंगे, अब के सारी हदों से गुजर जाएंगे। नासिक की इस ऐतिहासिक धरती को सलाम करता हूं और आप इतनी बड़ी तादाद में यहां इकट्ठे रहे। मैंने आपसे एक वादा किया है कि डॉक्टर जाकिर हुसैन जो आपका हॉस्पिटल है उसके लिए, सोनोग्राफी के लिए और भी कुछ इक्विपमेंट्स मैं डॉक्टर से भी बात करता हूं, वो हम अपनी तरफ से देंगे। तो ये वादा नेताओं वाला, भाजपा के नेताओं वाला वादा नहीं है। 12-13 तारीख में हम लेटर जारी करके भेज देंगे। और मुझे बाला साहब थोराट जी ने भी कहा कि इस इलाके के लिए अपने फंड में से ज्यादा से ज्यादा लोगों की मदद करिए, क्योंकि ये इलाका यहां के लोगों को जरूरत है। तो वो हमारे गार्जियन हैं और उन्होंने कहा है, तो उनकी बात पे आमीन। मैं 12-13 तारीख में दिल्ली पहुंचते ही चिट्ठी भेज दूंगा, आपसे ये वादा कर रहा हूं। एक बार फिर से आप सारे लोगों का बहुत शुक्रिया। कहां आंसुओं की ये सौगात होगी, नए लोग होंगे, नई बात होगी। मैं हर हाल में मुस्कुराता रहूंगा, तुम्हारी मोहब्बत अगर साथ होगी। चरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी। मुसाफिर हैं हम भी, मुसाफिर हो तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।